जय श्री कृष्ण। आज हम जानेंगे होली का त्यौहार क्यों मनाते हैं। तो एक बार सनत कुमार सभी लोक में भ्रमण करते करते हुए वैकुंठ में भगवान नारायण का दर्शन करने के भाव से वैकुंठ में गए। तो जब वैकुंठ में भगवान का दर्शन करने के लिए गए तो भगवान के मुख्य द्वारपाल है जय और विजय, उन्होंने सनत कुमारों को रोका। सनत कुमारों ने कहा कि तुम वैकुंठ में रहकर तुम्हारी मति के अंदर भेदे, हम तो भगवान नारायण का दर्शन करने के भाव से यहाँ आए हैं, फिर भी हमें रोक रहे हो, तो यह पद का तुम्हें कोई भी अधिकार नहीं है। सनत कुमारों ने श्राप दिया कि अगर जो भगवान की भक्ति करके यहाँ आना चाहते हो तो सात जन्म लेने पड़ेंगे, और भगवान के साथ शत्रुता रखकर यहाँ आना चाहते हो तो तीन जन्म में यहाँ आ जाओगे। जय और विजय और सनत कुमारों का संवाद देखकर भगवान नारायण भी वहां आए। नारायण ने भी कहा कि कोई सेवक अपराध करता है तो स्वामी की जिम्मेदारी ज्यादा होती है। जय विजय तीन अवतार लेंगे तो उसको मारने के लिए, तारने के लिए, उद्धार करने के लिए मैं चार अवतार लूंगा। सनत कुमारों ने भी विचार किया कि हम भी वैकुंठ में आए हैं तो हमारी मति के अंदर भी क्रोध नहीं होना चाहिए, हमने भी क्रोध किया है तो हम भी एक अवतार लेंगे। तो जय विजय ने तीन अवतार लिया। पहला हिरण्याक्ष और हिरण्यकशिपु, दूसरा रावण और कुंभकर्ण, तीसरा दंतवक्त्र और शिशुपाल। तो उसका उद्धार करने के लिए भगवान ने चार अवतार लिया। तो हिरण्याक्ष को मारने के लिए भगवान वाराह स्वरूप प्रकट हुए, हिरण्यकशिपु को मारने के लिए भगवान स्तंभ में से नरसिंह स्वरूप प्रकट हुए, रावण और कुंभकर्ण को मारने के लिए भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम राम के स्वरूप में प्रकट हुए, और दंतवक्त्र और शिशुपाल को मारने के लिए भगवान कृष्ण स्वरूप में प्रकट हुए। तो सनत कुमारों ने भी विचार किया, हम भी वैकुंठ में आए हैं तो हमें भी क्रोध नहीं करना चाहिए। तो उसके पश्चाताप स्वरूप में एक अवतार हम भी धारण करें। उन्होंने प्रहलाद के स्वरूप में अवतार धारण किया। तो कथा ऐसी है कि भगवान वाराह स्वरूप में जब हिरण्याक्ष को मार दिया तो हिरण्याक्ष का भाई था हिरण्यकशिपु, उन्होंने भगवान के साथ बैर कर लिया। उन्होंने ब्रह्मा जी का तप प्रारंभ किया और ब्रह्मा जी की तपश्चर्या करने लगा। यहाँ इंद्र को ऐसा लगा कि ये राक्षस तप करने के लिए बैठा है, उसकी पत्नी कयाधु, कयाधु के पेट के अंदर गर्भ है, वो भी राक्षस उत्पन्न होगा। तो इंद्र ने कयाधु का हरण कर लिया। बीच में नारद जी मिले। नारद जी ने कहा इसके पेट के अंदर जो गर्भ है वो भगवान के परम भक्त है। तो नारद जी ने कयाधु को अपने आश्रम में लेकर रखा। यहाँ हिरण्यकश्यप ने ब्रह्मा जी का तप किया, ब्रह्मा जी प्रसन्न हुए।
तो ब्रह्मा जी को कहने लगा, ब्रह्मा जी मुझे अमर बना दीजिए। तो ब्रह्मा जी कहने लगे, इस सृष्टि के अंदर कोई अमर नहीं है, यद्यपि तुम्हें कोई वरदान चाहिए तो मांग लो। तो हिरण्यकश्यप ने कहा कि मैं घर में न मरूं, बाहर न मरूं, ऊपर न मरूं, नीचे न मरूं, अस्त्र से न मरूं, शस्त्र से न मरूं, देव से न मरूं, मनुष्य से न मरूं, ऐसा वरदान मांगा। तो ब्रह्मा जी ने कहा तथास्तु। उसके बाद वह अपने राज्य में चला गया। अपने राज्य के अंदर सब यज्ञ बंद करवा दिए, अनुष्ठान बंद करवा दिया, ऋषि मुनि साधु संतों को त्रास देने लगा और अपना ही बाबा करने लगा, अपना ही यज्ञ करवाने लगा। तो ऐसा एक बार विचार किया कि अपना पुत्र जो प्रहलाद था उसको विद्या अभ्यास के लिए जो ऋषि थे शुक्राचार्य, उनके दो पुत्र थे, दैत्य गुरु शुक्राचार्य, उनके दो पुत्र थे शंडा और मर्क। वहां विद्या अभ्यास करने के लिए प्रहलाद को भेजा। लेकिन प्रहलाद तो भगवान का परम भक्त था, उन्होंने नारायण की भक्ति के सिवा कुछ न किया। वहां पढ़ता था विद्यापीठ में तो भी भगवान नारायण का स्मरण करता था। साथ में जो भी बच्चे रहते थे उनको भी नारायण की शिक्षा और दीक्षा देता था। एक बार हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को अपनी गोदी के अंदर बिठाया और पूछा, तुम क्या पढ़ रहे हो? तो उन्होंने कहा, मैं नारायण की भक्ति कर रहा हूँ, नारायण का नाम स्मरण कर रहा हूँ। तो अपने शत्रु का अपने पुत्र के मुख से नाम सुनकर क्रोधित हो गया, उसको मारने लगा, खड्ग से मारने का प्रयास किया, हाथी से कुचलने का प्रयास किया, विषपान देकर मारने का प्रयास किया, बड़े पर्वत के ऊपर रख से उसको नीचे गिराने का प्रयास किया, लेकिन भगवान ने भक्त की रक्षा की। अपने सिंहासन पर बैठा था तब हिरण्यकश्यप की बहन होलिका वहां आई। होलिका ने कहा, आप क्यों चिंता कर रहे हो भैया, मेरे पास इंद्र का वरदान है, एक चुंदरी है जो ओढ़ कर मैं अग्नि में बैठ जाऊं तो मैं जलूंगी नहीं, जिनको बिठा दूंगी वो जल जाएंगे। तो सभी दैत्यों ने प्रबंध किया। होलिका बैठी, होलिका की गोदी के अंदर प्रहलाद बैठा और होलिका ने जो इंद्र की चुंदरी दी थी वो चुंदरी अपने मस्तक पर रख दी। तो चारों ओर से दैत्यों ने अग्नि प्रागट्य की, अग्नि बड़ी होने लगी। तब भगवान की कृपा से हवा का झोंका आया और हवा के झोंके के कारण से वो चुंदरी उड़ गई और भक्त प्रहलाद के ऊपर आ गई। तो भक्त प्रहलाद बच गया और होलिका जलकर भस्म हो गई। उसके कारण होली का त्योहार मनाया जाता है। उसके बाद वैज्ञानिक कारण क्या है? तो वैज्ञानिक कारण यह है, जब सर्दी की ऋतु पूरी होती है और गर्मी की ऋतु प्रारंभ होती है तो उसके कारण वायुमंडल के अंदर अनेक प्रकार के बैक्टीरिया होती है। तो एक साथ होली करते हैं, हम जानते हैं कि जब यज्ञ करते हैं तो हवा के अंदर जो भी बैक्टीरिया होते हैं नष्ट हो जाते हैं। तो वैसे ही जब अग्नि बड़ी प्रागट्य होती है तो वायुमंडल के अंदर जो भी बैक्टीरिया है वो भी नष्ट होते हैं।
होलिका की ज़्यादा लोग परिक्रमा करते हैं तो सभी लोगों को पता नहीं होता कि परिक्रमा क्यों करते हैं। जब हम परिक्रमा करते हैं तो हमारे शरीर के अंदर अनेक प्रकार के छोटे या बड़े बैक्टीरिया होते हैं, वो परिक्रमा करने से जल जाते हैं और हमारी आरोग्य अच्छी रहती है। उसके कारण होली की परिक्रमा भी की जाती है। इसके कारण होली का त्यौहार मनाया जाता है। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।